αलोar इस्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग वेरी गुप इस्टूडेंट्स के प्रिवेस्ट क्लास समस्कें एप सेटी किया था कि एलैक्टिक फ्यूज क्या है उसकी टिकास एसिक छानेट कैसे वोगी सेफटी डिवाइस होती है जो हमेंसा लाइव ऐसा स्रीज इसका में डिये छो आपका टीन आपका मेंद ये और लेड कusta मिलकर बना होता है यह हमने आपके साथ discuss किया था यह हमने आपके साथ discuss किया था अब हम आगे discuss करेंगे अब हम आगे discuss करेंगे कि अर्थिंग क्या होती है और medicine का magnetism में क्या role होता है आएए देखते हैं कि अर्थिंग क्या होती है और अर्थिंग के क्या benefit है अर्थिंग हम क्यों करते हैं आइए हम इसके भी सेम डेसकेस करते हैं इतर्थिंग को खाओंडिंग कहते हैं तो चाहे आफ ग्राओंडिंग कहिए या आर्थिंग कहिए दोनों एक कि सेंट तू कनेक्ट दा मेटालिक केस आफ एंटेकल अप्लेंसे विद्ध आर्थ इच काल्ड अर्थिंग केसी अलेक्टिकल एप्लेंसे जिनमें मेटालिक केस लगा होता है जैसे आपका फ्रिज है रेफ्रीजरेटर है आपका एलेक्टिक प्रस है आपका कूलर है हीटर है मिस जिनमें मेटाली केस लगा होता है अब जिनमें मेटाली केस लगा होता है तो वह एलेक्टिकल अप्लियंस जिनमें मेटाली केस लगा होता है उनके मेटाली केस को अर्थ से कनेट करने को अर्थिंग कहते हैं तो कनेक्ट दा मेटाली केस आफ एन एलेक्टिकल अप्लियंसेज किसी एलेक्टिकल अप्लियंसेज के मेटाली केस को अर्थ से कनेट करने को अर्थिंग कहते हैं विद्ध अर्थ ही कार्ड अर्थिंग उसे हम क्या बोलते हैं अर्थिंग बोलते हैं तो किसी एक्षिए एक इसके अर्थ से करने को अर्थिंग कहते हैं मेंस किसी electrical appliances के metallic body को अर्थ से connect करने को अर्थिंग बोलते हैं, अब ऐसे हम करते क्यों है, आई हम पहले यहां से explain करें, देखें यह कोई electrical appliances है, यह उसकी metallic body है, इसके अंदर यह element लगा हुआ है, इसके अंदर यह element लगा हुआ है, अब और यह देखें live wire गया है, यह neutral wire गया है, connect हुआ है, यहां पर यह fuse है, यह switch लगी हुई है, यहां पर plastic insulation था, जो किसी कारण बस यह plastic insulation यहां से हट गया था, means यह wear and tear हो गया था, जब plastic insulation हट गया, तो यह direct जाकर के metallic body से touch हो गया, यह metallic body से touch हो गया, तो जो live wire से जो भी charge यहां जाएगा, वो इस electrical appliances के metallic case पर आ जाएगा इसको अचानक हम touch कर लेंगे तो हमें electric sack लग जाएगा, उससे बचने के लिए यहां एक pin बनी होती है, यह terminal बना है, इसको हम earth wire से connect कर देते हैं, और यह earth wire जाकर के ground से connect कर देते हैं, तो जो भी charge इस metallic appliances पर आता है, earth wire का resistance variable होता है, तो सारा charge जाकर के earth में चला जाता है, और इस metallic case का potential zero हो जाता है, जब हम इसको touch करते हैं, तो हमारा body earth के contact में वो भी zero potential पर है, यह भी zero potential पर है, कोई charge हमारे body में नहीं फ्लो करता है, हमें electric sack नहीं फील होता है, फिर से समझे लों, यह कोई electrical appliances है, उसके अंदर यह लगा हुआ filament या electric element है, आपका elements है, यह उसकी metallic body है, यह आपका neutral wire गया हुआ है, यह आपका live wire है, यह huge है, यह आपका switch है, यहाँ पर plastic insulation हट गया है, इस plastic insulation का हटने से यह live wire इसके metallic body को touch कर रहा है, यह इसके metallic body को touch कर रहा है, अब जो current flow करेगी तो charge इसके body पर आ जाएगा, अचानक अगर हम इसके body से touch हो जाएगे तो हमें electric sack ल होता है, इसको हम earth wire से connect कर देते हैं, earth wire का, earth का resistance very low होता है, तो जो भी charge इसके body पर आता है, वो earth में चला जाता है, इस metallic body का, यह metallic case zero potential पर आ जाता है, और हमारा body भी zero potential पर आता है, हम इसे अगर touch करते हैं तो हमें electric sack नहीं लगता है, means हम अगर इसको touch करेंगे तो हमें electric sack नही का, यही benefit होता है, अगर यहां पर positive charge आएगा, देखें यहां positive charge आएगा, तो positive charge का potential greater than zero होता है, अर्थ यह earthing का symbol है, अर्थ का potential zero होता है, जब हम इसको अर्थ से connect कर देंगे, तो अर्थ में से electron, यहां से electron निकल के चलते हैं, यह आगर कि यहां positive charge को neutralize कर देते हैं, थोड़ का charge भी zero हो जाता है, इस body का potential भी zero हो जाता है, थोड़ी देर बाद इस body का charge भी zero हो जाता है, और आपका potential भी zero हो जाता है, दोनों zero हो जाता है, इसका मतलब ही हो गया, कि जब किसी body को हम अर्थ से connect कर देंगे, तो उस case में अगर वो positively charged body है, तो अर्थ से electron आते हैं, उसको neutralize कर देते हैं थोड़ी दिर बाद उस बॉड़ी का पोटेंसल जीरो हो जाता है उसका चार्ड जीरो हो जाता है और अगर यह निगेटिव ली चार्ड बॉड़ी यहां पर निगेटिव चार्ड आया है तो उस केस में आप करेंगे तो इसका निगेटिव चार्ड अर्थ में च जिस body को हम earthing करते हैं, उस body का potential हमेशा 0 हो जाता है, जिस body को हम earthing करते हैं, उसका potential हमेशा 0 हो जाता है ओके तो आएगे रेखें, it is a safety measure to avoid electrical shock from the appliances if by fault some charge has been accumulated on the body करें अगर किसी फाल्ट की वजा से कुछ चार्ज जो है उस अप्लेंस के बाड़ी पर कलेक्ट हो गया है हम उसको टच करेंगे तो हमें लेक्टिकल साथ लग जाएगा उस लेक्टिकल साथ से बचने के लिए हम यह सेफटी मीजर है कि हम उसके मेटालिक केस को अर्फिंग कर देते हैं या ग्रांडिंग कर देते हैं द्यू टुब एरी स्माल रजिस्टेंस आप डाट इफ अप्लेंस अग कनेक्टेड इड़ आर्थ चार्ज फ्लोश टू दा अर्ट थू दा अर्थ वायर एंड़ वी सेव फ्राम एलेक्टिकल साथ मेंस अर्थ का रजिस्टेंस बे और इस बॉड़ी का मेटाली केस दोनों जीरो पोटेंसियल पर आ जाते हैं अगर हम इसको अचानक टेच करेंगे थो हमें कोई एलक्टिक साथ नहीं लगेगा एलक्टिक साथ से हम बच जाते हैं ब bebाडा होग है यह किसी बडी को अर्थिंग सो करने के लिए हम यह संबल का यूज करते हैं sulphır यह symbol का यूज़ करते हैं आई ये तो रहा रफिंग के लिए तो अर्फिंग में आपने जान लिया कि जब ही हम किसी अलेक्टिकल अपलेंश के मेटालिक बोड़ी को आर्थ से कनेट कर देते हैं इसे अर्फिंग कहते हैं करने का वेनिफिटी होता है कि अगर बाई फाल्ट कुछ चार्ज हमारे मेटालिक बॉड़ी के हमारे एकलेक्टिकल अप्लेंसच के मेटालिक केस पर आ गया तो हम वह अर्थ का रजिस्टेंस वेरिल होता है तो अर्थ वायर के थूरू अर्थ में चला जाएगा हम अगर टच अर्थ बाडि है तो उसका नीगेटिव चार्ट आर्थ में चला जाएगा और वो बाड निव्टन हो जाएगा उसका पटेंसल जीरो हो जाएगा आएए अब हम देखें कि magnetism का medicine में क्या roll है medicine में इसका क्या यूज है हम लोग यह मार आई कराने जाते हैं hospital में यह मार आई क्या होता है उसमें magnetism क्या roll है आएए हम देखते हैं, discuss करते हैं magnetism के vision में तो देखें, in our body a small current, in our body a small current flows along the nerve cells due to ions, हमारे body में जो nervous cells होती है ions के flow होने के वजह से nervous cell में current एक small magnitude की current flow करती है, हमारे body में nerve cell में ions की वजह से, एक small amount में electric current flow करती है, the above current produces a very small magnetic field in our body, यह जो current flow करती है, इसकी वजह से हमारे body में एक very very small magnetism produce होता है, जिसकी value अर्थ के magnetism का लभग one million times कम होता है, तो लेकिन magnetism, magnetic field produce होती है, और यह magnetic field सबसे importance किसके लिए होती है, heart के लिए brain के लिए, heart and brain are two main organs in our body, where this magnetic field is quite significant, हमारी body का heart और brain यह तो ऐसे organs हैं, जो इस magnetic field से सबसे जादा effector होते हैं, जिनके लिए magnetic field सबसे जादा important होती है, जिनकी study हम इस magnetic field के help से करते हैं, the magnetic field of our body help us to obtain the image of its different parts by using a technique called MRI, एक होता है, MRI magnetic regionance imaging, MRI magnetic regionance imaging, magnetic regionance imaging, तो magnetic regionance imaging के help से हम अपने body के different parts जैसे brain और heart की mapping करते हैं, उस mapping करने से हमें यह पता लगता है कि क्या heart या brain में कोई abnormality तो नहीं है, कोई disease तो नहीं है, कोई part affected तो नहीं है, इसकी जाच हम MRI के through करते हैं, magnetic regionance imaging के through करते हैं, on analyzing the image obtained by MRI, MRI से जो भी image हमें मिलती है, उसको analyze करते हैं, उसकी study करते हैं, we can find the location of location and size of the brain tumor ATC, कहीं brain tumor हुआ है, तो हम उसका size कितना बड़ा है, location कहां है, यह है, MRI से पता कर सकते हैं, दस magnetism play, magnetism play an important role in medical, तो आपने देखा, कि medical में भी magnetism का एक बड़ा important role है, एक और बात बता करते हैं, कुछ ऐसे living organism होते हैं, जो अर्थ के magnetic field को detect करकर के उसी के according travel करते हैं, कुछ type की कुछ fish होती है, जो अर्थ के magnetic field को detect कर लेती हैं, उनके अंदर special organs होते हैं, जिनसे वो detect कर लेती हैं, और कुछ साइबेरियन जो है वो birds होते हैं, जो अर्थ के magnetic field के help से वहां से यहां तक आ जाते हैं, तो कुछ ऐसे organism भी हैं, जिनके अंदर कुछ ऐसे organs पाजाते हैं, जिनके help से वो अर्थ के magnetic field को detect करकर के और उसके help से वो अपनी journey करते हैं, तो means magnetism का रोल यहां भी है, तो यह रहा अर्थिंग क्या है, हम लोगों ने अर्थिंग discuss कर लिया, grounding discuss कर लिया, star circuiting discuss कर लिया, overloading discuss कर लिया, future wire discuss कर लिया, magnetic effect electric current discuss कर लिया, अब हम इसके numerical solve करेंगे, और numerical solve करने के बाद फिर हम chapter five sources आप energy पर आएंगे, sources आप energy का discussion करेंगे, यह magnetic effect आप है, electric current, यह very important chapter है आपके लिए, इसको अच्छे से prepare कर लेना है, okay, और आपको यह भी ध्यान रखना है, कि एक बात और भी ध्यान रखना है, कि जब हम अर्थिंग करते हैं, तो अर्थिंग दो तरीकी, एक तो local अर्थिंग होती है, कि हम अपने घर के ground compound में ही कहीं, एक घड़ा खोद करके उसमें एक copper की rod डाल देते हैं, उसमें charcoal डाल देते हैं, water डाल देते हैं, वो अर्थिंग कर देते हैं, तो एक तो वो अर्थिंग हो गए, जिसको local अर्थिंग कहते हैं, और दूसरी अर्थिंग होती है, जो अभी हमने बताया कि हर एक metallic appliances के metallic case को जो है, उसको earthwire से connect कर देना यह अर्थिंग है, तो दो तरीके से अर्थिंग हो गए, जो हम अपने घरों में करते हैं, एक यह अर्थिंग होती है, जिसमें हम किसी भी electrical appliances के metallic case को connect करते हैं, earthwire से, तो यह अर्थिंग होती है, तो दोनों कोई के विसे में आपको ध्यान रखना है, okay.